ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
हरे कृष्णा। Sri Chaitanya Charitamrita मध्य लीला चैप्टर 19 प्रयास संख्या 51। तो ये बहुत ही सुंदर समय चल रहा है जिसमें रूप गोस्वामी और अनुपम आ, कहते हैं कि आ, गुरु की कृपा से भगवान मिलते हैं और भगवान की कृपा से गुरु मिलते हैं। और बड़े जन्मों के बाद गुरु गुरु किसी व्यक्ति को कोई ऐसा शरण मिलती है। हालांकि रूप और सना रूप सनातन ये सब लोग अनुपम ये भगवान के नित्य संगी हैं। आ, हम सुनते हैं कि अलग अलग मंजरियां हैं जो प्रचार कार्य के लिए भेजे गए हैं, तो नित्य सिद्ध पुरुष हैं। लेकिन ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट समय चल रहा है जो इन्हें जीवन का सब कुछ अब मिलने वाला है। इन्होंने जीवन में बहुत कुछ कमाया, इन्होंने जीवन में नाम शोहरत कमाई, लेकिन वास्तव में हृदय से इनका हमेशा दिल जो है हृदय भगवान पे ही लगा हुआ था। और जैसे ही इनको टच किया गया हल्का सा, चैतन्य महाप्रभु ने आके ओके स्टार्ट नाउ, तो इन्होंने तुरंत सब कुछ त्याग दिया। जब हमें किसी चीज़ के बारे में पता चल जाता है कि ये सही है तो हमें उसके बाद ज़्यादा समय नहीं लगाना चाहिए कि है ना ये सही। जैसे कि कोई हमें डॉक्टर अगर बोले कि तुम अगर माना ये शुगर खाओगे तो तुम मर जाओगे, तो हमारी एकदम से रियलाइजेशन होती है और हम कहते हैं ओके हम शुगर नहीं खाएंगे फॉर एग्जाम्पल, तो हम तुरंत काम करते हैं। उसी तरह से जैसे ही हमें आध्यात्मिक जीवन की सच्चाइयाँ पता चलती हैं, हमें ज़्यादा देर नहीं लगानी चाहिए छोड़ने में, कुछ करने में, हाँ, उतना ही हम अपना नुकसान कर रहे हैं। तो जिस तरह से इन्होंने अपना आचरण दिखाया, इधर चैतन्य महाप्रभु ने बोला, इधर उन्होंने सब कुछ अपना त्याग कर आ गए, और अब सनातन गोस्वामी भी प्रयास कर रहे हैं। इसलिए quickly, as quickly as possible, क्योंकि बड़ा ही कम समय है वास्तव में। हमें लगता है कि हमारी उम्र बहुत ज़्यादा है, लेकिन समय वास्तव में बहुत कम है, ये एकदम से उड़ जाता है। तो ये दोनों यहाँ पर पहुँचे हैं और चैतन्य महाप्रभु को उन्होंने प्रणाम किया है। एई श्लोक पढ़ी दुहार कैला आलिंगन, कृपा ते दुहार माथाया धारिला चरण। Sri Chaitanya Mahaprabhu ने यह श्लोक पढ़कर दोनों भाइयों का आलिंगन किया और हेतु की कृपा करके उनके सिरों पर अपना पांव रख दिए। हम्म? तो कृष्ण की कृपा का वर्णन कर पाना संभव नहीं है, हाँ, क्योंकि उन्होंने तुम्हें इस भौतिक भोग के कुएं से निकाल दिया है और फिर बताया कि कोई कितना भी विद्वान क्यों ना हो गिरा, हाँ, या कोई कितना गिरा क्यों ना हो, विद्वान क्यों ना हो, यदि वो भक्ति नहीं करता तो यूजलेस है, और चंडाल भी अगर भक्त बन जाए तो हाँ, उसको पूजनीय है। इसलिए तुम दोनों पूजनीय हो।
वास्तव में, क्योंकि दोनों मुस्लिम के यहाँ पर सेवा करके आए थे, तो इसलिए चैतन्य महाप्रभु ने को पहले से बताया तुम एक्चुअली में पूजनीय हो, चाहे तुम कहीं से भी आए हो। तो उनका आलिंगन किया और उनके सरों पर अपने पांव रख दिए। प्रभु कृपा पाया दुए दुई हाथ योड़ी, दीन हैया स्तुति करे विनय आचरी। महाप्रभु की आयतों की कृपा पाकर दोनों भाइयों ने हाथ जोड़े और अत्यंत दीन भाव से महाप्रभु को की निम्नलिखित स्तुति करी। ये वही स्तुति है जो हम लोग आप लोग रोज पढ़ते हैं और ये इस वक्त बोली गई थी, हाँ, जब ये दोनों अपने इटरनल स्वामी और गुरु से मिले थे। वो क्या स्तुति है? नमो महावदान्याय कृष्ण प्रेम पदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौर तुषे नमः। हे परम दयालु अवतार, नमो महावदान्याय, मैं आपको प्रणाम करता हूँ वदान्याय को, जो कि परम दयालु हैं। आप स्वयं कृष्ण हैं, जो श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के रूप में प्रकट हुए हैं। कृष्णाय कृष्ण चैतन्य हो तो कृष्ण, लेकिन कृष्ण चैतन्य के नाम से आए हैं। और आपका वर्ण कैसा है? आपने श्रीमती राधा रानी का गौर वर्ण धारण किया है, <clears throat> लेकिन आप हो कृष्ण ही, और आप कृष्ण के शुद्ध प्रेम का उदारता से वितरण कर रहे हैं। कृष्ण प्रेम प्रदायते, कृष्ण के प्रेम को प्रदान कर रहे हैं चारों तरफ। हम आपको सादर नमस्कार करते हैं। तो इसी मुलाकात में रूप गोस्वामी ने यहाँ पे उद्घोष, उद, क्या उद्घोष, इसके उद्घोषित कर दिया कि आप स्वयं भगवान हैं। हम्म, आम जनता आपको पहचान नहीं रही है, क्योंकि शास्त्रों में भी आपको डायरेक्टली नहीं बताया गया है, इधर उधर श्लोकों से ढूंढ के इंटेलिजेंट व्यक्ति निकाल पाते हैं। हम्म, तो इसलिए आप एक छन्न अवतार हैं, गुप्त अवतार हैं, आप अपनी भक्ति को स्थापित करने आए हैं, हरिनाम का प्रचार करने आए हैं, उन ढोंगियों का सर्वनाश करने आए हैं जो स्वयं को भगवान कहते हैं, और राधा रानी के प्रेम को का आस्वादन करने भी आए हैं। आप स्वयं कृष्ण ही हैं, भले ही आप अपने आप को कितना छुपा लें। आपने अपना वर्ण बदल लिया है, वास्तव में आपने राधा रानी का वर्ण लिया है, उन्हीं के भाव में आप हैं। आपने श्री कृष्ण चैतन्य नाम रखा है, जबकि वास्तव में आप हैं तो श्री कृष्ण ही। हम्म? तो इस प्रकार से रूप गोस्वामी ने एकदम से पहचान लिया। हम्म? ओके। योग्यानमत्तम भुवनम दयालुर उल्लाघयन अपि अकरोत प्रमत्तम स्वप्रेम संपत सुधया अद्भुतीहम श्री कृष्ण चैतन्य चैतन्यम अमुम प्रपद्ये। हम उन दयालु पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को सादर नमस्कार करते हैं जिन्होंने अज्ञान से मदोन्मत्त तीनों लोकों को बदल डाला और उन्हें भगवत प्रेम के कोष के अमृत से उन्मत्त बनाकर रुग्ण अवस्था से उनकी रक्षा करी।
हम उन भगवान श्री कृष्ण चैतन्य की शरण ग्रहण करते हैं जिनके कार्यकलाप अद्भुत हैं। गीत यह गोविंद लीलामृत से लिया गया। हम्म, तो यहाँ पर भी बता रहे हैं चैतन्य महाप्रभु, हम उन दयालु पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को नमस्कार करते हैं जिन्होंने तीनों लोकों को बदल डाला। हम्म, उस कृष्ण चैतन्य की हम शरण लेते हैं जिन्होंने सबको क्या कर दिया, ये भगवान के प्रेम का जो कोष था, जो खजाना था, उस खजाने को लुटा दिया सबको, हम्म, सबको मालामाल कर दिया भगवान के प्रेम से, और हमें नीचे गिरने की स्थिति से बचा लिया। तबे महाप्रभु तारे निकट वसैया वासिया वासाइला सनातनेर वार्ता कह तहार पुछिला। इसके बाद श्री चैतन्य महाप्रभु ने उन्हें अपनी बगल में बिठाया और उनसे पूछा, सनातन का क्या समाचार है? हम्म, इसे पता चलता है भगवान के अनंत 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 अंश हैं। आप जानते हैं संसार में कितनी जीवात्मा है, कोई निकाल सकता है? आप कहेंगे इतने करोड़, नहीं, आप तो मनुष्यों की जनसंख्या बता रहे हैं। Can you count the plants? कितने प्लांट होंगे संसार में, कितने पेड़ होंगे? हम्म, चलो पेड़ सना ये भी आप हो सकता है काउंट कर लें। कितने मच्छर होंगे, कितने खटमल होंगे, कितने सांप होंगे, कितने बिच्छू होंगे, कितने कीटाणु होंगे। ये सारी वास्तव में क्या है, जीवात्मा है, भगवान से भिन्न हो चुकी हैं, ये भिन्न अंश है, हम्म, इस संसार में आ गई हैं। और ये तो केवल इस संसार की बात कर रहे हैं हम। हम अक्सर सुनते हैं शास्त्रों में कि ये संसार केवल एक चौथाई है टोटल का, थर्ड थ्री फोर्थ तो दूसरा ही संसार है जहाँ पर अनगिनत और जीवात्माएं हैं। हाँ, सोचिए इतनी जीवात्माओं में कृष्ण कैन रिमेम्बर एवरीबडी। वो यहाँ पर सनातन गोस्वामी के बारे में पूछ रहे हैं। हम्म, तो इस प्रकार से भगवान का हर किसी के साथ संबंध है, वो हर किसी का वेट करते हैं कि कब हम इस शरीर को त्यागेंगे, इस शरीर के बार बार धारण करने की कारण जो हम यहाँ फंस गए हैं अपनी इच्छाओं के कारण, उसको कब त्यागेंगे, भगवान के पास आएंगे। He is waiting. यहाँ पर वो सनातन गोस्वामी का इंतजार करते हैं। सनातन का क्या समाचार है, वो क्यों नहीं आए? रूप कहे न तेहो बंदी हय राज घरे, तुम्ही यदि उद्धार तबे हई बे उद्धारे। रूप गोस्वामी ने उत्तर दिया, सनातन को हुसैन शाह की सरकार ने बंदी बना लिया है, यदि आप कृपा करेंगे तो उसे बचाएंगे तो वह उस बंधन से छूट सकता है। हम्म, आपकी कृपा की आवश्यकता तो है ही, जीवात्मा प्रयत्न करती है, हम प्रयास करते हैं और भगवान तब कृपा करते हैं। इसलिए हमारा प्रयास प्रयास जैसा होना चाहिए। हम्म, जैसा आप लोग प्रयास कर रहे हैं, हम लोग प्रयास कर रहे हैं। इस सर्दी में भी हम लोग सोच रहे हैं कि किसी तरह से हमारा रूटीन बना रहे, किसी तरह से हमारा उठने का समय, जपन करने का समय बना रहे। ज़्यादा दिन तो नहीं रहेगा ये मौसम भी, फिर चला ही जाएगा। हम्म, लेकिन हम अपनी तपस्या को, अपने वचनों को दृढ़ता से पालन करते हैं, चाहे मौसम कैसा भी हो, चाहे जीवन में कुछ भी हो रहा हो, ये हमारा प्रयास है और इस प्रयास के बदले में भगवान की कृपा मिलती है। तो इसलिए सनातन गोस्वामी बहुत प्रयास कर रहे हैं, जैसा कि अभी हम सुनेंगे, लेकिन रूप गोस्वामी फिर भी कहते हैं कि आपकी कृपा की आवश्यकता पड़ेगी। प्रभु कहे सनातनेर हैया छे मोचन, अच्छी रात आमा सही सह हईब मिलन। Sri Chaitanya Mahaprabhu ने तुरंत कहा, सनातन उसके कारागार से छूट चुका है और वह शीघ्र ही आकर मुझसे मिलेगा। हम्म, ये बैकग्राउंड की कहानी पीछे चल रही है, लेकिन कृष्णा बीइंग परमात्मा सबके हृदय में बैठे हैं। हम्म, तो सबकी कहानी को जानते हैं, कहानी कहाँ पर चल रही है। तो रूप गोस्वामी को बता रहे हैं, रूप गोस्वामी को तो नहीं पता है, वो सोच रहे हैं वो जेल में ही है, लेकिन पीछे से कुछ कुछ चल रहा है जो अभी हमने चर्चा नहीं करी है। आप बता रहे हैं वो तो छूट ही चुका है, ऑलरेडी छूट चुका है, गुड न्यूज, और शीघ्र ही आकर मुझसे मिलेगा। तो मैंने तो कृपा, हमारा, हमारे, हमारा फर्ज बनता है कि हम भगवान से प्रार्थना करें, क्योंकि वो हमारे स्वामी हैं। लेकिन स्वामी पहले से ही अपने भक्त की चिंता कर रहे होते हैं। हाँ, योगक्षेम महाम्यम, वो देखते हैं हाँ अब इसका विश्वास टूटेगा, हाँ थोड़ा सा सपोर्ट की आवश्यकता है, थोड़ा और मचलो, थोड़ा और मतलब प्रयास करो, थोड़ा और बेचैनी बढ़ाओ मेरे लिए। हाँ, तो भगवान कुछ कुछ ऐसा करते हैं कि हमारा प्रेम खिंचाव बढ़ता जाए, और फिर जब हमें लगता है कि नहीं ये तो डूब ही जाएगा, तो थोड़ा सा दर्शन, थोड़ा सा सुख, थोड़ा सा भक्तों का संग इत्यादि इत्यादि दे देते हैं और हम अपना प्रयास जारी रखते हैं। तो भगवान वास्तव में निरंतर हमारा चिंतन कर रहे हैं। जैसा भगवान हमने सुना था गरुड़ पुराण में ये प्रसंग आता है कि यदि मृत्यु के समय हम भगवान का ध्यान नहीं कर पाते, लेकिन जिन्होंने पूरे जीवन भक्ति करी होती है तो भगवान उस भक्त का ध्यान करते हैं। हम्म? इसलिए भक्त ज़्यादा चिंता नहीं करता है, क्योंकि उसका पूरा जीवन ही कृष्ण के लिए होता है। तो इसलिए भगवान ऑलरेडी सोच रहे हैं सनातन के बारे में, फिर भी पूछ रहे हैं रूप गोस्वामी से <laughs> कि सनातन का क्या समाचार है, और उन्हें पता भी है कि वो ऑलरेडी जेल से छूट चुका है। हम्म। मध्यान्ह करीते विप्र प्रभु रे कहिला, रूप गोसाई से दिवस तथा ही रहिला। तब ब्राह्मण ने Sri Chaitanya Mahaprabhu से प्रार्थना करी कि वे भोजन ग्रहण करें, और उस दिन रूप गोस्वामी भी वहीं पर रहे। भट्टाचार्य दुई भाइये निमंत्रण कैला, प्रभु शेष प्रसाद पात्र दुई भाई पाइला। बलभद्र भट्टाचार्य ने दोनों भाइयों को भी भोजन करने को कहा। उन्हें Sri Chaitanya Mahaprabhu की थाल से बचा हुआ भोजन प्रदान किया गया। This is the reward. हाँ, प्रधानमंत्री वित्त मंत्री की नौकरियां छोड़कर, हाँ, आदमी कई बार लगता है अरे यार इतना बड़ा स्टेप ले रहा हूँ, कैसे चलेगा मेरा काम। उस स्टेप में ही क्या मिल रहा था आपको, हम, हमें क्या मिल रहा था। आदमी की भूख इतनी बढ़ जाती है, वो खुद खूब कमाता कमाता रहता है, कमाता रहता है। एनालाइज करें तो जितना आदमी कमाता है उसकी रोटियां उतनी कम होती जाती हैं, और जितना आदमी कम कमाता है उसकी रोटियां उतनी ज़्यादा होती हैं, है कि नहीं। मजदूरों की रोटियां ज़्यादा होती हैं, और रईसों की रोटी खाना बहुत कम होता चला जाता है इनकम के साथ। हम्म, उसका आनंद नहीं ले पाते वास्तव में। लेकिन यदि ऐसा भगवान की तरफ वो न्यौछावर करते हैं अपने आप को, जैसे इन्होंने किया, तो भगवान का उच्चिष्ट मिला इन्हें तुरंत। हम्म, लेकिन जैसा हमने सुना था, उस मंकी की तरह जो कि एक मटके में रखे चनों को पकड़कर हाथ फंसाए खड़ा है, उसको चने तो छोड़ने पड़ेंगे। जब चने छोड़ेगा तो हाथ बाहर निकलेगा। और ये चने हैं जो हम संसार में सोना चांदी टुकड़े नोट इकट्ठा करने में लगे हैं। आठ हमें सोचना चाहिए कि कहीं इसमें वास्तविक पर्पस ना मिस हो जाए जीवन का। अब रूप गोस्वामी बड़े कष्ट में एक तरह से आए, छुपते छुपाते हुसैन शाह से निकल के आ गए, कष्ट लिया, बहुत कष्ट लिया, वहाँ पर आराम की ज़िंदगी थी। कई बार हम कहते हैं सही सही तो चल रहा है प्रभु जी, what is the problem, हम भक्ति कर रहे हैं, सोलह माला कर रहे हैं, चल तो रहा है, साथ में बाकी काम भी कर रहे हैं, हम्म, लेकिन as at one point of time हमें सोचना चाहिए कम हम टोटली डेडिकेट करेंगे अपने आप को। तो हम अलग अलग आश्रम में आते हैं, आश्रम के अनुसार हम अपनी ड्यूटीज़ निभाते हैं, बट एक ही आश्रम में हमेशा अटके रहना तो नहीं सिखाया इस वर्ण आश्रम में। तो गृहस्थ आश्रम में हम हमेशा ही चिपके रह जाएं ऐसा नहीं बताया गया, हमें वानप्रस्थ आश्रम में भी जाना ही पड़ेगा। एनीवे, जब भी हम भगवान के लिए कुछ त्यागेंगे, प्रारंभ में थोड़ा डर लगेगा, खतरा सा लगेगा क्या होगा, लेकिन बाद में उसका आनंद महसूस होगा। यहाँ रूप गोस्वामी को डायरेक्टली भगवान का उच्छिष्ट मिला, इतना बड़ा रिस्क लिया, लेकिन अब भगवान की थाली से बचा हुआ प्रसाद पा रहे हैं। त्रिवेणी ऊपर प्रभुर वासा घर स्थान, दुई भाई वासा कैला प्रभु सन्निधान। श्री चैतन्य महाप्रभु ने गंगा तथा यमुना के संगम के निकट, हाँ, प्रयाग में ही वो रूप गोस्वामी से मिले हैं, ध्यान रखिएगा। अभी चैतन्य महाप्रभु प्रयाग में है और वाराणसी में मिलेंगे सनातन गोस्वामी से। तो चैतन्य महाप्रभु ने गंगा तथा यमुना के संगम के निकट त्रिवेणी नामक स्थान में अपना निवास स्थान चुना। रूप गोस्वामी तथा श्री वल्लभ दोनों भाइयों ने महाप्रभु के निकट ही अपना निवास स्थान चुना। हम्म, हम्म। जहां जहां भक्त, जहां जहां भगवान वहीं वहीं भक्त, हम्म, जहां भगवान जाते हैं भक्त भी वही स्थान बना लेते हैं। तो इन्होंने भी अपना निस्थान, निवा-, निवास स्थान वहीं पर चुना दोनों भाइयों ने। से काले वल्लभ भट्ट रहे आड़ाइल ग्रामे, महाप्रभु आइला शुनी आइल तार स्थाने। उस समय श्री वल्लभ भट्ट आड़ाइल गांव में रह रहे थे। जब उन्होंने सुना कि चैतन्य महाप्रभु आए हैं तो वे उनका दर्शन करने उनके स्थान पर गए। हम्म, अब श्री वल्लभ की बात हो रही है। एक और एक महान विद्वान थे ये वल्लभ भट्ट, वैष्णव दर्शन के महान विद्वान थे। उन्हें पता चला कि हम्म, चैतन्य महाप्रभु हैं तो दर्शन करने आए। प्रारंभ में वो चैतन्य महाप्रभु से बहुत समर्पित थे, किंतु जब उन्होंने देखा कि महाप्रभु ने उन्हें समुचित सम्मान नहीं मिला तो बाद में वो विष्णु स्वामी संप्रदाय में सम्मिलित हो गए और उस संप्रदाय के आचार्य बन गए। वल्लभ भट्ट, वल्लभ भट्टाचार्य, ये वही हैं जिनको महाप्रभु के नाम से भी जाना जाता है। उनके फॉलोअर्स उनको महाप्रभु बोलते हैं। ऑल्दो हम जानते हैं कि महाप्रभु केवल एक हैं, चैतन्य महाप्रभु, लेकिन उनको भी महाप्रभु उनके फॉलोअर्स बोलते हैं। तो जगह जगह पर महाप्रभु की बैठक, महाप्रभु की बैठक। तो ये वल्लभाचार्य पहले चैतन्य महाप्रभु के बड़े करीब थे।
लेकिन जब ये बड़े विद्वान थे, लेकिन जब ये कुछ बोलते थे तो चैतन्य महाप्रभु को भाता नहीं था वो, उसमें उनकी विद्वता झलकती थी और भक्ति भाव नहीं दिखता था या कम दिखता था। तो उनकी भा-, उनके भाषण को, उनके, अम, क्या कहेंगे, उनकी चर्चा को चैतन्य महाप्रभु सुनना नहीं चाहते थे, उनको अवॉइड करने लगे और धीरे धीरे इन्हें बुरा लगा। हाँ, यही है, ज़्यादा विद्वता से यही समस्या होती है। ज़्यादा विद्वता से हम, हमारे अंदर अहंकार आ जाता है, हम सोचते हैं हम बड़े वक्ता हैं या हम, हम्म, और कभी हमें सम्मान नहीं मिलता तो हम उदास हो जाते हैं। हम किसी जगह लेक्चर लेने जाते हैं तो पूछते हैं कितने लोग होंगे, हाँ हम कहेंगे जी पचास होंगे। पचास? ना ना, फिर तो मैं नहीं आता। हज़ार दो हज़ार लोग होंगे तो हम आएंगे। जबकि भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर बोलते हैं कि यदि कोई भी नहीं है तो दीवारों को प्रीच करो, बस keep on preaching, just an example. तो हमारे जितना विद्वान होते हैं, जितना पुराने होते जाते हैं, हमारा अहंकार उतना बड़ा होता जाता है। हम कहते हैं हम पुराने हैं। कई बार ऐसा होता है ना कि नए लोगों को सेवा मिल गई है, नए लोगों को पूछ लिया गया, ऐसा तो बहुत होता है, हमने देखा होते हुए। कई बार कोई नया व्यक्ति आता है भक्ति मार्ग में, बड़ा उत्साहित होता है और बड़े अच्छे से भक्ति करता है, एक दो साल में ही वो बड़ा सीरियस बन जाता है, जिम्मेदारी लेने लगता है। और कई बार वो इतनी जिम्मेदारी लेने लगता है कि पुराने पुराने दस पंद्रह साल लोग वाले पुराने लोग ऐसी जिम्मेदारी नहीं ले रहे थे। अब उनको लगता है ये तो अभी आया नौसिखिया, ये देखिए इसको क्या पोजीशन मिल गई। तो ये है भक्ति उत्थान अर्थ, भक्ति के साथ पूजा मान प्रतिष्ठा हमारे हृदय में आ जाती है। हम यहाँ पे केवल दास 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 बना, बना बनने आए थे, तृणादि भी सुनीचेन बनने आए थे, लेकिन समय के साथ ये श्लोक केवल कंठस्थ हो जाता है और हमारे अंदर तृण की भावना तो नहीं आती है, बॉस की भावना आने लगती है। हम्म? तो इसी प्रकार से कुछ कुछ ऐसा ही इस प्रसंग में हुआ। बलभद्र भट्टाचार्य को लगा कि चैतन्य महाप्रभु से सम्मान नहीं मिल रहा है, भगवान से जीव को सम्मान मिले, गुरु से हमें सम्मान मिले, ऐसी इच्छा होनी नहीं चाहिए हमारी। हाँ, एक तो हम कहते हैं अमाननीय मान देना, हम्म, अपनी मान की इच्छा ना करना, और मान की इच्छा भी किससे कर रहे हैं, करते हैं हम लोग गुरु से, भगवान से, हम्म, कि भगवान तुमने ऐसा क्यों किया, हम्म, मुझे इतना अपमानित कर दिया, या गुरुदेव ने ऐसा हमें नहीं पूछा, हमें, हमें पूछ ही नहीं रहा, हमसे मिलते ही नहीं, उनके पास टाइम ही नहीं मिलने के लिए। वो बड़े बड़े उनके जो निकट व्यक्ति हैं उनको मिलते हैं, हमें मिलते हैं, प्रवचनों के माध्यम से मिलते हैं। हम्म? तो इस प्रकार से यहाँ हम सुनेंगे इसको कैसा बलभद्र भट्टाचार्य के साथ क्या हुआ। तो बाद में वो विष्णु स्वामी संप्रदाय में चले गए, संप्रदाय ही छोड़ दी, ठीक है जी हम आपके साथ रहेंगे नहीं, हम किसी और के पास चले जाएंगे, यहाँ तो कोई हमें पूछता ही नहीं है कि ना किसी और के जाए जगह। और कई बार ऐसा होता है किसी और के जगह जहाँ जाने पर आपको बड़ा पूछा जाता है, ओ <laughs> welcome, क्यों नहीं लगता है कोई आया कहीं से टूट के, हाँ, तो चलो वो भी अच्छा है, उसको पकड़ लेते हैं वो लोग, तो उसको लगता है अरे बड़ा सम्मानित सम्मान मिला, लेकिन ये हमेशा रहने वाला नहीं है ना कि सम्मान है तो अपमान भी है, कुछ समय बाद वहां पर भी अपमान होगा, उसको भी छोड़ेंगे। हम्म?
तो इस प्रकार से हुआ। उनका संप्रदाय जो है वल्लभाचार्य संप्रदाय के नाम से विख्यात है। इस संप्रदाय का गोकुल के निकट वृंदावन तथा मुंबई में काफी प्रभाव है। वल्लभ भट्ट ने अपनी अनेक पुस्तकें लिखी, जिनमें श्रीमद् भागवत की टीका, सुबोधनी टीका और वेदांत सूत्र पर टिप्पणियां अनुभाष्य के रूप में सम्मिलित हैं। उनके षोडश ग्रंथ भी लिखा उन्होंने, जिसमें सोलह ग्रंथों का संकलन है। और अड़ाइल ग्राम या अड़ेली ग्राम जहां वो रह रहे थे, गंगा तथा यमुना नदी के संगम के निकट ही यमुना के उस पार प्रयाग से लगभग एक मील की दूरी पर। आज भी वहां भगवान विष्णु का एक मंदिर है जो वल्लभ संप्रदाय का है। अब वल्लभ भट्ट का मूल स्थान दक्षिण भारत में था, जिसे त्रिलिंग त्रिलंग कहते हैं। निडाडा भलू नाम का एक रेलवे स्टेशन है, जिससे 16 मील की दूरी पर कांकड़ बाड़ या कांकुर पाड़ू एक गांव का नाम है। वहां पर लक्ष्मण दीक्षित नाम का एक विद्वान ब्राह्मण रहता था। वल्लभ भट्ट उसी के पुत्र थे। आंध्र प्रदेश में ब्राह्मण जाति के लगभग पांच पांच अनुभाग पांच अनुभाग हैं। बेलनाटी, वेगीनाटी, मुर्की मुर्कीनाटी, तेलगुनाटी तथा काशलनाटी। ब्राह्मण जाति के पांच अनुभाग। और इसमें से वल्लभाचार्य का जन्म इन पांचों ब्राह्मण जातियों में से वल्लभाचार्य का जन्म हुआ चौदह सौ अठहत्तर में बेल्ट नाटी जाति में। कुछ लोगों के मतानुसार वल्लभा भट्ट वल्लभ भट्टाचार्य के पिता ने वल्लभ के जन्म से पहले ही संन्यास ले लिया था, किंतु वल्लभाचार्य को अपना पुत्र स्वीकार करने के लिए घर लौट आए। अन्य लोगों के मत के अनुसार वल्लभाचार्य चैत्र मास की कृष्ण पक्ष के एकादशी के दिन संवत पंद्रह सौ शताब्द में उत्पन्न हुए। उनका जन्म जो है, कुछ लोग कहते हैं खम्म पाटी बारू नामक ब्राह्मण कुल में हुआ, तो थोड़ा अलग मत है। इस मत के अनुसार उनके पिता का नाम लक्ष्मण भट्ट दीक्षित था और वे चंप कारण्य में उत्पन्न हुए। एक अन्य मत है कि वल्लभ भट्टाचार्य का जन्म जो है चांपा झार ग्राम में हुआ, जो मध्य प्रदेश के राजिम रेलवे स्टेशन में। तो अलग अलग थोड़ा इनके मत हैं इनके जन्म से रिलेटेड। वाराणसी में ग्यारह वर्षों तक अध्ययन करने के बाद वल्लभाचार्य अपने घर लौट गए। लौटने पर उन्हें पता चला कि उनके पिता जो है संसार से जा चुके हैं और उन्होंने अपने भाई और माता को घर पर ही छोड़ दिया और स्वयं तुंगभद्रा नदी के निकट पर स्थित विद्यानगर नाम के गांव में चले गए। यहीं पर इन्होंने राजा बुक्कराज के पौत्र कृष्णदेव को ज्ञान दिया। इसके बाद प्रत्येक बार छह वर्षों तक उन्होंने भारत का तीन बार भ्रमण किया। इस प्रकार इस तरह उन्होंने अट्ठारह वर्ष बिताए और शास्त्रार्थ में विजयी हुए। जब वे तीस वर्ष के थे तब उन्होंने महालक्ष्मी के साथ विवाह किया, जो उसी ब्राह्मण जाति की थी जिससे वे स्वयं थे। उन्होंने गोवर्धन पर्वत के निकट घाटी में एक अर्च विग्रह की स्थापना करी। अंत में उड़ाई लाए, जो प्रयाग से यमुना प्रयाग से यमुना के उस पार पर है, जहां पर ये चैतन्य महाप्रभु से मिले। और वल्लभाचार्य के दो पुत्र हुए, गोपीनाथ और विठलेश्वर। और वृद्धावस्था में उन्होंने संन्यास ग्रहण किया और 1530 में वाराणसी में उन्होंने भौतिक जगत का त्याग किया।
और कई सारी टीकाएं लिखी। तो इस प्रकार से अगेन वैष्णवेरा क्रिया मुद्रा मुद्रा विज्ञान बजाय हम ये नहीं सोच सकते कि वल्लभाचार्य एक ऐसे थे वैसे थे जैसे भी थे, चैतन्य महाप्रभु हमें कुछ शिक्षाएं देंगे उनकी, उनके जीवन के चरित्र से, वो हमें शिक्षा ले लेनी है। लेकिन भगवान की उनके ऊपर विशेष कृपा रही होगी तभी उन्होंने इतना भ्रमण किया, इतने शास्त्रों का उच्चारण किया, लिखा। हमने सुना था पीछे कि किस प्रकार से कोई राजा भी है जैसे हुसैन शाह है, तो हमने सुना था उसको भी भगवान की कोई कृपा ही मिली होगी तभी उसको शक्तियां मिली इतनी। हम्म? तो हमने, हम कई बार सुनते हैं कि हमें की चीज, हमें सोचना है कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, किसका संग करना है किसका संग नहीं करना है। लेकिन अननेसेसरीली किसी का क्रिटिसिज्म करना ठीक नहीं है। हम्म? कि किसी का हम अननेसेसरीली क्या करें, उसको क्रिटिसाइज करते ना, उसकी कमियां ढूंढते रहें। हमने पहले भी कहा है कई बार कि तीन कैंसरों में ये एक, एक कैंसर है, कंपेयर, क्रिटिसाइज और कंप्लेन। हमारी ये नेचर होती है हमारी कि हम कंपेयर करते रहते हैं एक दूसरे से, अपने से, उससे, और हमेशा दूसरे को नीचा दिखाने के लिए उसको क्रिटिसाइज करते रहते हैं। फिर मौका मिलते ही उसकी अथॉरिटी इधर उधर से कंप्लेन करते रहते हैं, इसने ऐसा कर दिया, इसने ये कर दिया। हम्म? तो इनसे बचें तो हम दूसरी तरफ को देखेंगे। तो हमें ये जरूर सीखना है कि कैसे हमें अपने गुरु से सम्मान की इच्छा नहीं होनी चाहिए, कैसे हमारे राइटिंग्स एंड प्रीचिंग्स गुरु से टोटली अलाइंड होनी चाहिए, जो कि यहाँ पर नहीं दिखती थी वल्लभाचार्य के केस में जब हम सुनेंगे। लेकिन फिर भी भगवान ने उन्हें शक्ति दी थी, maybe there was some purpose कि वो विष्णु स्वामी संप्रदाय को और बढ़ाएं, हाँ वहां पर ग्रंथों की रचना करें। तो इस प्रकार से हमें सोचना चाहिए। तेहो दंडवत कैल प्रभु कैला आलिंगन, दुई जने कृष्ण कथा हैल कत क्षण। वल्लभ भट्टाचार्य ने श्री चैतन्य महाप्रभु को नमस्कार किया, महाप्रभु ने उनका आलिंगन किया और इसके बाद कुछ समय तक वे कृष्ण कथाओं में विचार विमर्श में लगे रहे, करते रहे। कृष्ण कथाए प्रभुर महा प्रेम उथलिल, भट्टेर संकोचे प्रभु संवरण कैल। जब वे कृष्ण कथा के विषय में बातें कर रहे थे तब श्री चैतन्य महाप्रभु को अत्यधिक प्रेम आवेश का अनुभव हुआ, किंतु उन्होंने अपना भाव को रोक लिया क्योंकि वल्लभ भट्ट के समक्ष उन्हें संकोच हो रहा था। हम्म, हम्म। तो ऐसे भाव जो है हमने कई बार सुना है, श्रील प्रभुपाद ने भी पब्लिकली कभी किसी भाव को आने नहीं दिया आगे, हम्म, क्योंकि वो यही सोचते थे कि कैसे इससे कुछ सहजिए ना बन जाए वो लोग। हम्म, लोग अक्सर सहजिए बन जाते हैं और भाव दिखाने लगते हैं, रोते हैं धोते हैं, लेकिन उनका पर्सनल जीवन में कुछ बलिदान, कुछ त्याग, कुछ नियम नहीं होता है। तो जो नियम का पालन नहीं करता है उसको सहजिया कहते हैं, लेकिन भाव दिखाने का नाटक करता है। हम्म? तो इसलिए भक्त लोग अक्सर ये जो अपने ऐसे भाव हैं ये अंतरूनी भक्तों के साथ चैतन्य महाप्रभु दिखाते थे, दामोदर स्वरूप दामोदर रामानंद राय। लेकिन यहाँ पर वल्लभ भट्टाचार्य के सामने उन्होंने अपने इमोशंस को रोक लिया, लेकिन उनके अंदर बड़ा प्रेम आवेश हो रहा था।
अंतरे गर गर प्रेम नहे संवरण, देखी चमत्कार हैला वल्लभ भटेर मन। यदि भी महाप्रभु ने बाहर से अपने आप को रोक लिया, किंतु उनके भीतर ही भीतर प्रेमावेश उमड़ने लगा। रोक नहीं पा रहे हैं ना, उधर से सप्लाई हो रही है, हाँ, तो पानी बढ़ता जा रहा है, बांध को रोका हुआ है, इधर से पानी आता जा रहा है, इनफ्लो बड़ी तेजी से आ रहा है। <clears throat> माना बरसात का मौसम है तो बड़ी तेजी से पानी आ रहा है। <clears throat> अब क्या है, पानी का लेवल ऊपर होता जा रहा है, कब तक बांध उसको रोक पाएगा? हुँ? उसको रोक पाना संभव नहीं था। वल्लभ भट्ट यह पहचान कर आश्चर्यचकित थे। तबे भट्ट महाप्रभु निमंत्रण कैला, महाप्रभु दुई भाई ताहार मिलाइला। और इसके बाद वल्लभ भट्ट ने श्री चैतन्य महाप्रभु को भोजन पे बुलाया और महाप्रभु ने रूप और वल्लभ दोनों भाइयों का उनसे परिचय करवाया। दुई भाई दूर रहे थे भूमि ते पड़िया, भट्टे दंडवत कैला अति दीन हैया। ये देखिए, ये हैं हमारे गाइड, हमारे संप्रदाय के लीडर, हाँ, इनको हमें फॉलो करना है। हाँ, ये रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, उनके, हाँ, ये षड गोस्वामी, ये कैसा आचरण करते हैं। रूप और सनातन, रूप और वल्लभ ने क्या किया, दोनों भाइयों ने अत्यधिक दीनतावश दूर से ही भूमि पर गिरकर वल्लभ भट्ट को प्रणाम किया। हम्म, दूर से ही गिरकर, क्योंकि वो अपने आप को अभी भी शूद्र मान रहे हैं, ऑल्दो चैतन्य महाप्रभु उनको स्वयं इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। हम्म, तो हमें ऐसा लग सकता है कई बार हमारा इंट्रोडक्शन हो रहा है इतने सारे लोगों के बीच, गुरु स्वयं हमारा इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, अब हम स्पेशल व्यक्ति बन गए हैं, ऐसा लगने लगता है। हम्म? और इसीलिए कहते हैं कि कई बार बहुत क्लोज आ जाते हैं ना हम, जब भगवान से आने लगते हैं और अनर्थ नहीं मिटाते अपने हृदय से, तो भगवान में कमियां दिखती हैं, गुरु में कमियां दिखने लगती हैं। हम्म? क्योंकि हम उनको बराबर का, अपने बराबर मानने लगते हैं धीरे धीरे। हमारी कई बार हमें बहुत पुराने हो जाते हैं तो हमारी एडवाइस बिल्कुल परफेक्टली चलने लगती है। दो चार लोगों को एडवाइस दी, उनके जीवन में परफेक्ट बैठ गई, हम्म? तो हमें लगता है देखो हमने भी वही कर दिया जो ये करते हैं, तो हम बराबर के हो गए। तो कुछ ऐसा दिमाग में आ जाता है। लेकिन जो भक्त हैं वो हमेशा अपने आप को निम्न नहीं मानते हैं, गिरा हुआ मानते हैं, अपनी ओरिजिनल पोजीशन को ध्यान रखते हैं कि मैं क्या था, जरा ध्यान रखें उसको, मैं कैसा व्यक्ति था पहले, भक्ति मानने से पहले, आ, इस संसार में आया हूँ, मनुष्य शरीर में हूँ, जरूर मैंने कुछ ना कुछ भगवान से कंपटीशन किया तभी तो मैं इस शरीर में आया। अगर दास करा होता, असत तो मैं रहा होता तो क्यों आता। हम्म? तो व्यक्ति अपने को ध्यान में रखता है। जैसे चैतन्य महाप्रभु कहते थे मैं एक ढोंगी हूँ, यदि मुझे कृष्ण से प्रेम होता तो मैं मर नहीं जाता। हम्म? तो भक्त अपने आप को हमेशा निम्न मानता है। रूप और, अ, श्री वल्लभ ने अपने आप को एकदम <clears throat> अनुपम ने सॉरी अपने आप को एकदम निम्न माना, हम्म? और निम्न मान के दूर से ही उनको प्रणाम किया।
फिर क्या होता है, भट्ट मिली बारे आए, दुई पलाए दूरे, अस्पृश्य पामर मुई ना छुई मोरे। जब वल्लभ भट्टाचार्य उनके ओर आगे बढ़े, आइए गले मिले, चैतन्य महाप्रभु के साथ में हैं तो कोई स्पेशल व्यक्ति होगा, हाँ, और चैतन्य महाप्रभु उसको इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, जरूर कोई स्पेशल व्यक्ति है, लेकिन ये दूर चले गए। नहीं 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 नहीं, हम अछूत हैं, हाँ, अत्यंत पापी हैं, हमें ना छुएं। हर व्यक्ति अपनी पोजीशन को बताना चाहता है जनरली, हम्म, कि मैं जी ये ये पास हूँ, ये डिग्री होल्डर हूँ, मेरा ये संप्रदाय है, मेरा घर वहाँ पे इतनी बढ़िया जगह पर है, मेरे पास इतना है, मैंने ये ये पढ़ाई करी थी, मैंने इतने भक्तों को बना दिया, मैं एक प्रचारक हूँ, उस एरिया का प्रचारक हूँ, इतने सारे भक्त मेरे अंडर हैं। मौका मिलते ही हम ये बोलना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पर ये कुछ नहीं बता रहे हैं, हम्म? ये कुछ नहीं बता रहे हैं कि हमें स्वयं चैतन्य महाप्रभु ने बुलाया था, डू you know that, हमसे मिलने के लिए राम के लिए में आए, हाँ, हम वहाँ से उनसे मिलने के लिए आए, हम इतनी बड़ी पोजीशन, बंगाल का प्रधानमंत्री, बंगाल का वित्त मंत्री हूँ मैं, जानते हैं आप, कुछ नहीं। उन्होंने कहा हम अछूत हैं, और जाति से भी उच्च ब्राह्मण थे, तो हमने कहा हम अछूत हैं, कृपा करके मुझे ना छुएं। भट्टे रविस्मय हैला प्रभुर हर्ष मन, भट्टे र कहिला प्रभु तारा विवरण। और वल्लभ भट्टाचार्य को बड़ा आश्चर्य हो गया। हाँ, ऐसी भावना जो है ना, ये केवल ये कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के अनुयायियों में दिखती है, क्योंकि उन्होंने ये हमें श्लोक भी दिया, दृढ़ादेवी सुनीचेन, ये उन्हीं के अनुयायियों में स्पेशली मिलती है। आप देखेंगे भगवान के जो शुद्ध भक्त हैं संप्रदाय के, जब उनकी ग्लोरिफिकेशन होती है आप देखेंगे तो हमेशा एक ग्लोरिफिकेशन में कॉमन पॉइंट आता है, ये बड़े ही मृदुल हैं, ये बड़े ही विनम्र हैं, कोई इनको कुछ बोल देता है तो बदले में बोलते भी नहीं। ये हमारी संप्रदाय का ट्रेडमार्क है। लेकिन यदि ये मेरे अंदर नहीं है तो इसका मतलब मैं संप्रदाय में हूँ ही नहीं होते हुए भी। ये हमारे संप्रदाय का ट्रेडमार्क होना चाहिए, है ही। हम देखते हैं जितने भी ऐसे रूप गोस्वामी को हम अभी हम सिर्फ रूप गोस्वामी की बात कर रहे हैं, आगे जाके सनातन गोस्वामी का चरित्र देखेंगे हम, वो विनम्रता की साक्षात मूर्ति, माधवेंद्र पुरी या न जाने किस किस की बात करें। हाँ, इस संप्रदाय के लोग जो हैं सारे षड गोस्वामी किस प्रकार रहते थे, हमारे आचार्य किस प्रकार रहे, प्रभुपाद का जीवन, सभी में एक कॉमन फैक्टर दिखता है। हम्म, यानी कि यही हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट गुण है अर्जित करने के लिए। तो वल्लभ भट्टाचार्य बड़े पर आश्चर्य, ऐसा तो नहीं देखा था कभी कोई अपने आप को इतना विनम्र मान ले, किंतु चैतन्य महाप्रभु बड़े प्रसन्न थे अंदर ही अंदर, उन्होंने रूप गोस्वामी का ये विवरण उन्हें दिया। हम्म, ओके। एहो ना स्पर्शिह इहो जाति हातिहीन वैदिक याज्ञिक तुम्ही कुलीन प्रवीण। देखिए चैतन्य महाप्रभु क्या कहते हैं कि उन्हें मत छुइए, वो अत्यंत निम्न जाति का है, आप तो वैदिक नियमों के अनुयायी हैं, अनेक यज्ञों को संपन्न करने में अनुभवी हैं, आप कुलीन भी हैं। तो एक तरह से ये, ये जो कई बार सम्मान मिल जाता है ना, ये सम्मान वास्तव में जब हमारे दिमाग कहेगा ना, ओहो ये हो गया गड़बड़, ये सम्मान मिल गया, हम्म, वैष्णव ऐसा सोचता है। हमारे हृदय में सम्मान की इच्छा होती है तो सम्मानित हो ही जाते हैं। वो चाहता नहीं है, लेकिन भगवान उसको सम्मानित कर देते हैं, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। जैसे माधवेंद्र पुरी का फेम भगवान ने चारों तरफ बढ़ा दिया, लेकिन उनकी इच्छा बिल्कुल भी नहीं थी ऐसी। हम्म? तो यहाँ पर चैतन्य महाप्रभु अपने शिष्यों को सपोर्ट कर रहे हैं। देखिए, कई बार ऐसा लगता है कि हमें क्यों मारा जा रहा है, हमें क्यों दुत्कारा जा रहा है, लेकिन मारा दुत्कारा जाना, डांटना केवल आदमी अपने ही प्रेमी भक्तों के साथ करता है, जिसको वो जानता है कि ये मेरे अनु, अनुगत हैं, शरणागत हैं, उन्हीं के साथ ऐसा करता है। इसका मतलब अपनापन है। यहाँ पर चैतन्य महाप्रभु कह रहे हैं हाँ इनको छोड़ दीजिए, इनको मत छुइए, ये निम्न है, निम्न जाति के हैं। अब चैतन्य महाप्रभु जानते थे उन्हें, लेकिन उनकी इस भाव से इतने प्रसन्न हुए रूप और वल्लभ के कि उन्होंने भी बोल दिया ये निम्न जाति के, नहीं तो चैतन्य महाप्रभु बोल सकते थे। उन्होंने कहा नहीं नहीं, और आप क्या हैं, आप तो कुलीन हैं, आप यज्ञों को करने वाले हैं। हुँ? तो जैसी भावना हृदय में हम पैदा करते हैं, भगवान वैसी ही पूरी कर देते हैं। तो इनको सम्मान मिल गया यहाँ पर। सामान्यतया ब्राह्मणों को इसका मिथ्या गर्व रहता है कि वह कुलीन है, वैदिक यज्ञ करते हैं। हाँ, दक्षिण भारत में विशेषता गर्वित स्थिति अत्यधिक मुखर है। जो भी हो, 500 वर्ष पूर्व ऐसी दशा थी। चैतन्य महाप्रभु ने हरे कृष्ण मंत्र के कीर्तन का शुभारंभ करके इस ब्राह्मण पद्धति के विरुद्ध विद्रोह शुरू किया। जो ब्राह्मण पद्धति जन्म के आधार पर थी और वैदिक कर्मकांडों के आधार पर थी, ना कि भगवान की भक्ति। इस कीर्तन से जाति पाति रंग सामाजिक स्थिति के भेदभाव के बिना मनुष्य का उद्धार किया जा सकता है। जो भी हरे कृष्ण महामंत्र का कीर्तन करता है वह भक्ति की दिव्य स्थिति के कारण तुरंत शुद्ध हो जाता है। यहाँ पर श्री चैतन्य महाप्रभु वल्लभ भट्टाचार्य को यह इंगित करते हैं कि यज्ञ करने वाले, वैदिक नियमों का पालन करने वाले कुलीन ब्राह्मण को भगवान के पवित्र नाम के कीर्तन द्वारा भक्ति में लगे व्यक्ति की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। हम्म, वास्तव में रूप निम्न जाति के थे ही नहीं, वे अत्यंत कुलीन ब्राह्मण परिवार के थे, लेकिन उन्हें ऐसा लगता था कि उन्होंने एक मुस्लिम नवाब की संगति करी है, इसलिए वो पतित हो गए हैं, निष्का निष्कासित हो गए हैं। लेकिन चैतन्य महाप्रभु ने उनकी उन्नत भक्ति के कारण उन्हें गोस्वामी के रूप में स्वीकार किया। और वल्लभ भट्टाचार्य ये बात जानते थे। भक्त की जाति पाति नहीं होती, फिर भी वल्लभ भट्टाचार्य अपने आप को प्रतिष्ठित अनुभव करते थे। ये समस्या होती है, इतनी नॉलेज लेने के बाद भी हमारे दिमाग में अंदर से वही कैलकुलेशन होती है। हमने देखा कई बार, इतना सुनने के बाद भी जब किसी की शादी करानी होती है ना, तो कहते हैं जी बनियों में देखना जी, यही वाले ब्राह्मणों में देखना जी, ये राजपूतों में ही देखना जी, हाँ हमें तो पंजाबी लड़का ही चाहिए जी। मतलब इतने सालों तक सुनने के बाद भी कोई परिवर्तन नहीं आता हमारे हृदय में। इसका ढक्कन हमने लगा रखा, बंद किया हुआ है। हम्म?
घड़े को बंद किया हुआ है, नलके के नीचे लगा रखा है, ढक्कन बंद है, या नलके के ऊपर घड़े को कर दिया है, नीचे से नल बह रहा है। हमने अपने बुद्धि को ब्लॉक कर रखा है। सुनने के लिए अलग है जी, ये तो सुनने की बातें हैं, बड़ी अच्छी लगती है सुनने में, और जीवन जीना अलग है। और जीवन तो मैंने कितने लोगों को सुना है जी, सुनने की बात तो अलग है, प्रैक्टिकली तो ये है ना, ये समस्याएं होती हैं ना, क्या करें। हम्म? तो उन लोगों को लगता है कि प्रैक्टिकल जीवन अलग है, कथा तो केवल सुनने के लिए है। हम्म? इसलिए उनके निजी आचरण में वो परिवर्तन दिखते ही नहीं है। शादी ब्याह में उसी तरह का करते हैं जैसे कि सदियों, जैसे कि आजकल दिखावे का ज़माना है, दिखावे में जैसा चल रहा है। हम्म? वैष्णव को बुलाना भी चाहते हैं शादी में, लेकिन वैष्णव के अनुसार खाने की पद्धति नहीं करना चाहते। क्यों? क्योंकि इतने सारे रिश्तेदार आएंगे, क्या होगा, क्या कहेगा, जब तक खाने के पचास स्टॉल नहीं होंगे, सौ स्टॉल नहीं होंगे, जो कि हलवाई बनाएगा, चाहे कितनी शुद्धता से बनाए, लेकिन वो दिखना तो चाहिए ना, वैसे दिखेगा तभी तो नाम होगा। अगर वैष्णव को बुलाने का इतनी ही शौक है तो क्या हमने वैष्णव का उचित आदर किया? हम्म? क्या हमने उनको, उनको उस तरीके से इनवाइट किया, उस तरीके से उनको परोसा, उस तरीके से उनके लिए खाना बनाया, उनके लिए प्लानिंग करी? हाँ, तो कहने का मतलब मैं यही कह रहा हूँ कि हम बहुत सारी चीज़ें सुनते हैं लेकिन उसको अपने जीवन में नहीं उतारते, इससे हमारा ही नुकसान होता है। तो यहाँ बता रहे हैं वल्लभ भट्टाचार्य को सब कुछ पता था ये सारी बातें कि वैष्णव का जाति थोड़ी होती है, लेकिन फिर भी क्योंकि हम अच्छी जाति में पैदा हुए हैं या हम यज्ञों को करना जान गए हैं, तो हम अपने आप को श्रेष्ठ मानने लगते हैं। हम्म? वल्लभ के भट्टा, बल्ल, बंबई के वल्लभ भट्टाचार्य संप्रदाय के वर्तमान अध्यक्ष दीक्षित महाराज हैं। वे हमारे आंदोलन के प्रति अच्छा मित्र भाव रखते हैं और जब हमारी उनसे भेंट होती है तो ब्राह्मण विद्वान हरे कृष्ण आंदोलन के कार्यों की खूब प्रशंसा करते हैं। वे हमारे संघ के आजीवन सदस्य भी हैं और जात ब्राह्मण परंपरा के विद्वान होते हुए भी हमारे संघ को स्वीकार करते हैं और इसके सदस्यों को भगवान विष्णु के प्रामाणिक भक्त समझते हैं। ऑब्वियसली कभी ना कभी तो रोशनी हो ही जाती है। सूर्य में थोड़ी देर के लिए बादल आ जाते हैं, लेकिन बादल हमेशा तो रहते नहीं। हम्म, शुरू में अपमान होता है, भक्त सहन करता है, सारे संसार को बाद में समझ में आता है ये ही हैं असली भक्त। इसलिए हमें रिएक्ट नहीं करना है, हमें अपनी भक्ति के प्रोसेस को चालू रखना है, जारी रखना है। ध्यान रखिए, हो सकता है अभी हम अपमान, अपमानित हो रहे हों, दंडित प्रताड़ित हो रहे हों संसार से, लेकिन समय आने पर इसका प्रकाश फैलेगा। हम्म? दुहार मुखे निरंतर कृष्ण नाम सुनी, भट्ट कहे प्रभु किछु इंगित भंगी जानी। दोनों भाइयों को कृष्ण नाम का निरंतर जप करते सुनकर वल्लभ भट्टाचार्य चैतन्य महाप्रभु के संकेतों को समझ गए। हाँ, यानी कि निरंतर कृष्ण का नाम जप रहे हैं। वल्लभ भट्टाचार्य ने कहा ये तो कोई साधारण व्यक्ति नहीं हो सकता है, तो नाम जपे जा रहा है। दुहार मुखे कृष्ण नाम करी छे नर्तन, एई दुई अधम नहे हया सर्वोत्तम। और वल्लभ भट्टाचार्य ने कहा जब ये दोनों निरंतर कृष्ण का नाम कीर्तन जप करते हैं फिर ये अस्पृश्य कैसे हो सकते हैं, उल्टे ये सर्वोत्तम है। हाँ, अब उनको धीरे धीरे ये बात रियलाइज हो रही है। हम्म?
तो कृष्ण का नाम जो है हमारे लिए सोलह माला, वो मिनिमम माला है, ध्यान रखिए। हम आपको बोलते हैं सोलह माला बैठ के सवेरे कीजिए, लेकिन चलते फिरते माला करने को हमने मना बिल्कुल नहीं किया है, क्योंकि वो हम उसको एक्स्ट्रा माला मानते हैं। लेकिन ऐसे नहीं कि इधर से माला कर रहे हैं इधर से बातचीत कर रहे हैं, दोनों काम साथ में कर रहे हैं। हुँ? लेकिन निरंतर ये कहते हैं ये अस्त्र जो है हमारे हाथ में हमेशा ही होना चाहिए। इस अस्त्र को लेके ही हर जगह जाने का प्रयास करें, जहाँ मौका मिले या तो पढ़ लें, नहीं तो देखो ज़्यादा देर तक पढ़ भी नहीं पाएंगे, थक जाएंगे, ज़्यादा देर तक जप भी नहीं कर पाएंगे, ज़्यादा देर तक दोनों भी नहीं कर पाएंगे, तो मोबाइल में लेक्चर चला लें। तो जब मौका मिले तब ये काम कर लें। तो ये कहते हैं कि जब निरंतर ये ऐसा कर रहे हैं तो अस्पृश्य कैसे हो सकते हैं। वल्लभ भट्टाचार्य द्वारा दोनों भाइयों के उच्च पद को स्वीकार किया जाना उन लोगों के लिए शिक्षा देने वाला है जो अपने ब्राह्मण पद पर मिथ्या गर्व करते हैं। कभी-कभी तथाकथित ब्राह्मण हमारे यूरोपीय तथा अमेरिकी शिष्यों को भक्त ब्राह्मण, भक्त या ब्राह्मण नहीं मानते, और कुछ इतने अहंकारी होते हैं कि उन्हें मंदिरों में प्रवेश नहीं करने देते। यहां पर चैतन्य महाप्रभु एक बहुत बड़ी शिक्षा दे रहे हैं। यद्यपि वल्लभ भट्टाचार्य ब्राह्मणवाद के धुरंधर पंडित थे, विद्वान थे, फिर भी उन्होंने स्वीकार किया कि जो भगवान के नाम का कीर्तन करते हैं वे प्रमाणिक ब्राह्मण तथा वैष्णव हैं, अतएव वे सर्वोच्च हैं। हम्म, तो बहुत सारे ब्राह्मण हैं, हमने सुना ही है, कितने ब्राह्मण को हमने ये कहते हुए सुना है कि जो नाम जपते हैं ना, इससे क्या मिलेगा, हम्म, इससे वो थोड़ी मिलेगा जो तुम चाह रहे हो। हमें एक बहुत एक विद्वान व्यक्ति मिले जो इस एरिया के बड़े विद्वान माने जाते हैं। हम्म, तो हमने सुना, किसी को बोले, बहुत साल पहले की बात है, कि जो तुम ये नाम जप रहे हो ना, ये बादाम की तरह है, बादाम खा रहे हो तुम लोग, बिल्कुल बढ़िया चीज़। हाँ, लेकिन हम्म, जो क्योंकि वो हाथ वाथ देख के कई सारे चीज़ें करते हैं। <laughs> तो उन्होंने कहा ये उस उससे ये सब कैसे मिलेगा, इस सब के लिए तो तुम्हें मेरे पास ही आना पड़ेगा, मैं बताऊंगा तुम्हें उपाय। हम्म, जानते भी हैं कि यही है मुक्ति का रास्ता, लेकिन अपने जीवन में समाव नहीं, उन्हें लगता है कि ये भी तो ज़रूरी है, ये सारी खाना पीना ऐश है, ये सब चीज़ें। हाँ, तो इस तरह से खुद भी भ्रमित हैं और संसार को भ्रमित कर रहे हैं। हम्म, भगवान की कृपा से उन्हें ये ज्ञान मिला है, वो भूल जाते हैं। ये शक्ति भी तो उन्हें भगवान ने दी है कि वो कुछ कर्म कांड कर पाएँ, कुछ ज्योतिषी विद्या कर पाएँ इत्यादि। तो जब भगवान ने उन्हें शक्ति दी है, उनका भी पालन कर रहे हैं, तो हमारा पालन क्यों नहीं करेंगे। इसलिए टोटली भगवान पे निर्भर होकर जाति पाति को ना मानते हुए हम ये देखें कि कौन वैष्णव है, उसका संग करें और बाकियों को इसका दान दें, वैष्णव बनाने का प्रयास करें, क्योंकि यही उनके जीवन में वास्तविक परिवर्तन सुख लेके आएगा। हम्म? तो वल्लभ भट्टाचार्य के साथ ये प्रसंग अति ज्ञान देने वाला है, सिखाने वाला है, जो हम सीखते रहेंगे। श्रील प्रभुपाद की जय, Sri Chaitanya Charitamrita की जय, श्री कृष्णदास कविराज की जय।